जैसे कि आपने आज थंबनेल में देखा है कि हम आज जानने वाले हैं कि क्रेविंग के क्यों होती है और कितने प्रकार होते हैं और इससे कैसे बचा जाए। आज इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे, बहुत सारे क्वेश्चन होते हैं कस्टमर के, सर आप जो डाइट बनाते हैं और जिस तरह से हम डाइट भी लेते हैं और भी बहुत लोगों से, तो हम उस डाइट में हमें बहुत बार बहुत सारी भूख लगती है, तो ऐसा होता क्यों है? बोला जाता है ना कि जो Weight loss की एक सिंपल सा रूल्स क्या है कि जो भी आप खाना खा रहे हैं उस क्वांटिटी को थोड़ा सा आप कम कीजिए और अपनी एक्सरसाइज में उसमें अच्छा बर्न कीजिए अपनी कैलोरी को, और आपका Weight loss हो जाएगा। ये बहुत आसान लाइन में Weight loss की जो परिभाषा होती है वो मैंने आपको बताई। लेकिन बहुत बार जब हम कैलोरी को कम करते हैं तो हमारा बॉडी बार बार क्या करता है, खाने को मांगता है, मतलब कि हमें बार बार क्रेविंग हो जाती है। तो आज इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे कि ये क्रेविंग होती क्यों है और इसका क्या सॉल्यूशन है, क्या हम ऐसी चीज़ें ध्यान में रखें जिससे कि नेक्स्ट टाइम हमें जब भी कुछ भी खाने की इच्छा हो रही है तो हमें पता चल जाए कि हाँ इस इस वजह से मुझे ये क्रेविंग हो रही है, मुझे इसमें ध्यान रखना है। सबसे पहले हम जानते हैं कि ये क्रेविंग होती क्यों है। सबसे मेन जो क्रेविंग का जो रीज़न होता है वो होता है कि आपके खाने में प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं जा रहा है। आपने देखा होगा लोग नेचुरल डाइट से जब स्टार्ट करते हैं, कीटो करते हैं, ये दूसरी बहुत सारी नाम की जो डाइट करते हैं, उसके अंदर क्या होता है कि वो कुछ पर्टिकुलर चीज़ों पर रहते हैं। जैसे जूस चालू कर रहे हैं तो जूस ही पी रहे जा रहे हैं, फ्रूट चालू कर रहे हैं तो फ्रूट ही खाए जा रहे हैं। तो क्या होता है कि हम एक तरह का जब खाना खाते हैं ना तो उनमें न्यूट्रिशन प्रॉपर मात्रा में पूरा नहीं मिल पाता, मतलब जो आपकी बॉडी को जो नीड है वो प्रॉपर नहीं मिल पाती। तो क्या होता है कि जब आपकी नीड ही पूरी नहीं हो रही है इस बॉडी को, तो वो क्या करेगा, बॉडी आपको एक साइन देगा कि भैया मुझे और तू शरीर में डाल जिससे कि मैं उसको फुलफिल कर पाऊँ और फिर वो मेरी जो हंगर है उसको कंट्रोल कर पाऊँ। तो आपको ये चीज़ समझनी है कि जो आपके खाना में न्यूट्रिशन नहीं होगा तो आपको ये क्रेविंग हमेशा होती रहेगी, इसका कोई इलाज नहीं। सेकेंड बात करूँ कि हमारी जो बोलते हैं ना कि बॉडी के अंदर स्लीपिंग पैटर्न हमारा अच्छा नहीं होता है, इससे क्या हो जाता है, हमारे हार्मोन इनबैलेंस हो जाते हैं। और जो आपके हार्मोन इनबैलेंस हो रहे हैं तो आपको आपके माइंड को यही पता नहीं रहता है कि भाई मुझे कब खाना है, कितना खाना है और कैसा खाना है। तो वो क्या करता है, आपको कौन से भी समय में, जैसे सपोज आपने लंच भी किया और लंच के तुरंत बाद आपको क्रेविंग चालू हो जाएगी, यार मुझे और कुछ खाना है। आपने बहुत बार देखा होगा कि डिनर के बाद भी लोग बहुत सारी चीज़ें खाते हैं। तो ये क्या होता है, उनका हार्मोन इनबैलेंस हो चुका है, उनको नहीं पता चल रहा है कि भैया मुझे कब खाना है, क्या खाना है। तो ये एक और चीज़ की होती है। और एक और जो मेन चीज़ होती है, जो आपकी बॉडी हाइड्रेट नहीं है, मतलब कि पूरी मात्रा में आपका बॉडी के अंदर पानी नहीं है, तो भी आपको बार बार क्रेविंग होगी। और ये हमारे माइंड को नहीं पता चलता है कि ये क्रेविंग हो किसकी रही है। तो ये तीन चीज़ें मैंने जो आपको मेन बताई है कि इन तीन वजह से हमारी ये क्रेविंग की होती है। बात करते हैं कि हाँ, इससे हम करते क्या हैं। तो सबसे पहले जो मैंने वाटर क्रेविंग बताई है, आपको इसका ध्यान रखना है। दूसरी जो चीज़ होती है जो बहुत लोगों में आती है वो है इमोशनल क्रेविंग। बहुत ऐसे मेरे कस्टमर और मेरे भी पास में, मेरे पास भी ऐसा एक्सपीरियंस था जहाँ पे इमोशनली आप बहुत खुश हैं तभी भी हम कुछ अच्छा खाते हैं। बोलते हैं ना कि कुछ मीठा खाएं, कब खाएं, बहुत खुश है तब, तभी भी हम कुछ बोलते हैं ना इमोशनली क्रेविंग होती है वो कि हम कुछ भी खा लेते हैं, खुश है तो हमारा डोपामाइन रिलीज होता है, हार्मोन्स डोपामाइन होता है और वो बहुत खुश होता है तो वो बोलता है चलो आज कुछ पार्टी करते हैं और आज कुछ अच्छा ऐसा कुछ खाते हैं, तो वहाँ पर भी हम हमारी वो खाने की जो तलब होती है वो आ जाती है। और कभी कभी हमारा क्या होता है, डिप्रेस भी होते हैं हम, है ना, डिप्रेस में भी हमें हमारे हार्मोन इनबैलेंस हो जाते हैं और हमें डिप्रेस में बहुत बार क्या लगता है यार हमारे लाइफ में कुछ अच्छा नहीं हो रहा है या फिर किसी ने हमें बहुत बुरा बोल दिया, तो हम क्या करते हैं उस चीज़ को दबाने के लिए भी बाहर जाके कुछ ना कुछ खा लेते हैं, है ना। तो ये भी एक बहुत बड़ा बोलते रीज़न होता है कि भाई लोग क्या करते हैं इमोशनल क्रेविंग भी करते हैं और ये बहुत मैक्सिमम लोगों के साथ होता है। एक और चीज़ जो है कि भाई और क्रेविंग क्या क्या टाइप है, तो जो इसके अंदर मैंने लिखा है कि आपने देखा होगा, आपके साथ बहुत हो गया होगा कि भाई कोई दोस्त ऐसे हैं बहुत दिनों के बाद मिले हैं तो बोलते हैं ना कि आज दोस्त बहुत दिनों के बाद मिले हैं चलो कुछ खाने चलते हैं। तो ये शायद आपके साथ होता होगा कि हमें एक एक बहाना चाहिए कि नहीं मुझे आज मेरे दोस्त मिले हैं तो मुझे खाना है, चलिए बाहर जाके कुछ खा के आते हैं। तो ये भी एक प्रकार की हमारी क्रेविंग होती है। और यहाँ पे लिखा है कि जैसे हमारा तो इंडिया में क्या होता है, बहुत सारे त्यौहार आते हैं, है ना, और अभी जैसे अभी दिवाली गई है और अभी हमारे ये होली आने वाली, तो हम क्या करते हैं उस टाइम हम ये नहीं देखते हैं कि मीठा खाना है। वैसे तो हम पूरे साल अपना डाइट बहुत प्रॉपर करते हैं और जैसी दिवाली और ऐसी चीज़ें सीजनल आती हैं, त्यौहार आते हैं, और हम क्या करते हैं हमारे डाइट को हम जीरो कर देते हैं और फिर टूट पड़ते हैं मिठाई में। और फिर कोई बंदा बोलता है कि यार आप तो डाइट कर रहे थे क्या हुआ, बोले नहीं सीज़न है ना तो अब हम इसको दबा के खाएंगे और फिर बाद में वापस Weight loss कर लेंगे। तो क्या करते हैं हम सीज़न है ना, त्योहारों का जो सीज़न होता है उसमें भी हम उस टाइप की मतलब वो चीज़ें खाते हैं, तो इसको बोलते हैं सीजनल क्रेविंग भी बोलते हैं। एक और जो बहुत बोलते हैं ना कि बहुत लोगों में पाया जाता है, जब भी आप ये फील करते हैं कि मैं बोर हो रहा हूँ, मुझे करने के लिए कुछ है नहीं है, तो क्या करेंगे हम बोर होने में भी बहुत बार क्या करते हैं, घर में चलो मैगी बना लेते हैं क्योंकि कुछ काम करने को है नहीं, है ना, कुछ भी नहीं है तो चलो ये खा लेते हैं, चलो कुछ काम नहीं है तो किचन में गए, वहाँ से डब्बा खोला और ये खा लिया। तो ये क्या होता है कि जब हमें बोर फीलिंग आती है, मतलब बोर जैसा कुछ मज़ा नहीं आ रहा है लाइफ में, तो भी हम क्या करते हैं उस उसके ऑप्शन में भी हम जाते हैं और हम कुछ ना कुछ खाना स्टार्ट कर देते हैं। देखिए ये सब चीज़ें मैं क्यों बता रहा हूँ, आपको एक चीज़ समझ में समझना है कि जो हम, क्योंकि जब आपका Weight loss हो रहा है तो आपका जो वेलनेस कोच होगा, फिटनेस कोच होगा, जो भी आपको हेल्प कर रहा होगा, उसका एक रूल्स होता है कि भाई आपकी कैलोरी को थोड़ी सी कम करें, जिससे कि आप कैलोरी कम जाएगी बॉडी में तो आपका Weight loss में वो हेल्प करता है। और उसी दौरान हम क्या करते हैं कि प्रॉपर मात्रा में हमारा डाइट नहीं बनाया और उसमें न्यूट्रिशन नहीं है, ये चीज़ें नहीं है, तो क्या करता है हमारा बॉडी रिएक्शन देता है कि भाई हाँ मुझे कुछ खाना है, खाना है। तो उस इस चक्कर में हम क्या करते हैं, हमारी जो कैलोरी शायद बनी है ग्यारह सौ, बारह सौ, पंद्रह सौ कैलोरी का हमारा डाइट बना है, और उस समय हम क्या कर रहे हैं उसको बड़ा डायरेक्ट डायरेक्ट दो हज़ार में, तेईस सौ, पच्चीस सौ में। और फिर क्या होता है कि हम पंद्रह दिन तो बहुत अच्छी डाइटिंग करते हैं और एक ऐसा समय आता है पाँच दिन के अंदर ही, मेरे अभी रिसेंट एक कस्टमर के साथ हुआ, उन्होंने पंद्रह दिन में पाँच किलो लूज कर दिया और अगले पाँच दिन उन्होंने बिल्कुल डाइट का ध्यान नहीं रखा। उन्होंने एक सीजन में एक शादी में गए और उन्होंने उसी पाँच दो पाँच दिन के दौरान पाँच किलो वजन बढ़ा लिया। तो जब मैंने उनसे बात करी तो वहाँ से मुझे ये समझ में आया कि यार ये दिक्कत जो उनके पास आ रही है, है ना, तो शायद बहुत लोगों के पास आया। तो इस वीडियो का आइडिया मुझे वहीं से मिला। तो हमें ध्यान रखना है, आपको हमेशा अपने माइंड को अलर्ट रखना है, ऑब्जर्व करनी है चीज़ें कि भैया ये वाकई में वो वाली वो है कि नहीं, मेरी वो भूख है कि नहीं जो सही में लगती है। तो अभी हम बात करेंगे प्रॉब्लम के, तो हमने बहुत सारी बात कर ली। इस अब एंड में वीडियो में मैं सॉल्यूशन बताऊंगा कि क्या हम ऐसी चीज़ करें जिससे कि ये फालतू की जो हमारे पास क्रेविंग होती है वो नहीं रहे और हम हमारा जो Weight loss की जर्नी है उसको बहुत अच्छे से कर पाएँ। तो सबसे पहला जो आपको ध्यान रखना है, आपका जो भी आप खाना खा रहे हैं, आपके खाने के अंदर एक चीज़ एक हमेशा ध्यान रखना है कि हमारे खाने में प्रोटीन की मात्रा बहुत अच्छी होनी चाहिए। अब इससे होता क्या है कि प्रोटीन जब हम इंटेक करते हैं हमारे खाने में, हमारे शेक में हम जब प्रोटीन यूज़ करते हैं ना, तो इससे एक तो सबसे बड़ा बेनिफिट ये होता है कि आपको बहुत बार ऐसे भूख जैसा नहीं लगता है, आपकी जो हंगर कंट्रोल होती है और पेट भरा भरा लगता है आपको। तो ये प्रोटीन की बहुत बड़ी खासियत है। तो आपको क्या करना है, अपने खाने में, अपने सैलेड में, अपने जो भी डिनर कर रहे हैं या फिर जो भी चीज़ आपकी हो रही है उसके अंदर आपको एक चीज़ हमेशा ध्यान रखनी है कि प्रोटीन की मात्रा हमारे पास होनी चाहिए, जिससे कि हमारी हंगर कंट्रोल में होगी और हमें बार बार खाने की इच्छा नहीं हो, और बार बार खाने की इच्छा नहीं होगी तो हम गलत चीज़ नहीं खाएंगे। दूसरी चीज़ जो है जो बहुत काम आती है कि अपने अपने आप को आप क्या कीजिए, बिजी करिए काम में। ऐसा कभी बैठिए मत, जैसे मैं यहाँ बैठा हूँ और मैं जो दो घंटे बैठ गया तो मेरा माइंड क्या बोलेगा, यार कुछ काम नहीं, चलो कुछ खा के आ जाते हैं। तो आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है कि भाई आप अपने आप को बिजी रखिए, काम में बिजी रखिए, कुछ भी काम करते रहिए, खाली मत बैठे रहिए। जब भी आप खाली बैठेंगे आपका माइंड आपको मैसेज देगा कि भाई कुछ खा ले, तो इसमें भी हमें ध्यान रखना है। तीसरी चीज़ जैसे मैंने यहाँ पे लिखी है कि आपकी मील्स को, आप जो भी खाना खा रहे हैं ना, और ये बहुत मैं मेरे डाइट में बहुत यूज़ करता हूँ मेरे कस्टमर के लिए कि मैं क्या करता हूँ, उनकी मील्स को पाँच से छः में डिवाइड कर देता हूँ। मतलब दो घंटे तीन घंटे में उनको मैं कुछ न कुछ खिलाता हूँ, जिससे कि उनको जो वो उनकी हंगर है वो कंट्रोल में भी रहती है और उनको कभी भी ये ऐसा समय नहीं आता है उनको लगता है कि अब मेरे पेट में कुछ नहीं है, चलो मैं फटाफट जाके कुछ खा लूँ। तो हमें ध्यान रखना है कि जो भी आपकी मील्स बन रही है इसको एटलीस्ट पाँच में आप डिवाइड कीजिए, हो सके तो छः में कीजिए, जिससे कि आपको गलत समय में गलत आपको क्रेविंग नहीं आएगी और गलत चीज़ें जाने से आप बच जाएंगे। और लास्ट एक और चीज़ जो आपको बहुत ध्यान रखनी है, आपके स्लीपिंग पैटर्न को आपको अच्छा करना पड़ेगा, क्योंकि हार्मोन इनबैलेंस करना होना आपके हाथ में। इसलिए जो सपोज आप अपनी सही समय पे सो रहे हैं और समय सही समय पे प्रॉपर स्लीप देने के बाद आप जग रहे हैं, तो आपको हार्मोन्स आपके कंट्रोल में रहेंगे, इनबैलेंस नहीं होंगे और आपको पता रहेगा कि मुझे क्या खाना है। क्योंकि बहुत बार हार्मोन इनबैलेंस से क्या हो जाता है, हमें पता ही नहीं रहता है कि हमें कौन से समय में खाना खाना है। तो इस वीडियो के अंदर आपको क्या मैंने बताने की कोशिश करी है कि अपनी हंगर को पहचानिए, अपनी क्रेविंग को चेक कीजिए कि या सही में ये मुझे जो खाने की क्रेविंग आ रही है या फिर जो मैंने पॉइंट्स बताए हैं कहीं पानी की, कभी कोई इमोशनली, इस वजह से। तो हम इस वीडियो के बाद होशियार रह पाएंगे, पता कर पाएंगे कैसे हम सही समय पे सही डिसीजन लें, सही चीज़ें हमारे शरीर में जैसे जाएं और हम हेल्दी Weight loss करें और बहुत स्पीड में अच्छे से Weight loss करें। तो इस वीडियो जो शायद आपको काम आया है तो इस वीडियो को आप लाइक कीजिए और ऐसे लोगों के साथ शेयर कीजिए जो बार बार खाते हो, तो इससे क्या होगा, उनकी भी लाइफ अच्छी होगी। हाँ यस, आप जो नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपके सब्सक्राइब करने से मुझे मोटिवेशन मिलता है, मुझे और भी अच्छे वीडियो बनाने का प्रोत्साहन मिलता है। तो अपन मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you.